जय हिंद, स्वागत है आप सबका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो हम सभी जानेंगे V R O gref centre Pune vehicle mechanic second waiting list के बारे में। मैंने आप सबको अपनी प्रीवियस वीडियोस में बताया भी था, सेकंड waiting list बहुत ही जल्द आप सबकी आउट कर दी जाएगी, जो आपको वी आर ओ वेबसाइट पे भी देखने को मिल जाएगी। और जैसे ही अपडेट आएगी मैं आप सबको वीडियो लेकर के आऊँगा। तो आप सबकी सेकंड waiting list आ गई है, तुरंत देखें अपना नाम और कैटेगरी वाइज कितने कैंडिडेट आपके मीन्स कितने कैंडिडेटों को सेकंड waiting list के लिए बुलाया गया है, कॉल लेटर इशू की कर दिया जाएगा और मे बी आपका थ्री आर फोर डेज या वन वीक में आपके घर तक पहुंच भी जाएगा। कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर के जाना होगा, फुल्ली डिटेल्स इस वीडियो के ज़रिए जानेंगे हम सभी। नर्सिंग असिस्टेंट और मेशन वालों की सेकंड waiting list कब तक जारी कर दी जाएगी, जैसे आपका Vehicle Mechanic का सेकंड waiting list जारी हो रहा है वैसे ही सेम टू सेम आपका नर्सिंग असिस्टेंट और मेशन का भी सेकंड waiting list जारी कर दिया जाएगा कैटेगरी वाइज। आप सब भी वेट करिए। ओके, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को हम सभी। यहाँ पे आप देखेंगे ये आपकी waiting list है, second waiting list vehicle mechanic के लिए। इसमें आपका नेम भी मेंशन होगा और एडवर्टाइजमेंट आपका गिवन है जीरो टू स्लैश दो हज़ार इक्कीस। आपका जो रिपोर्टिंग टाइम है ये आपका बाईस फरवरी रिपोर्टिंग टाइम है, सुबह नौ बजे आप सबको वहाँ पे पहुँचना होगा, means V R O school and centre Dighi camp Pune में, ठीक है। और इसका भी आप सबका रोड मैप भी आपको यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं कहाँ पे ये है। और अगर हम बात करें आप सबका जो अटेस्टेशन फॉर्म का, तो एक ओरिजिनल और सिक्स कॉपीज़ ये अटेस्टेड होनी चाहिए किसी भी गजेस्टेड ऑफिसर के द्वारा, राउंड सील होना चाहिए। और कैसे फिलअप करना है ये इसकी वीडियो आप सबको हमारे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगी, वहाँ से जा कर के देख करके आप सभी अटेस्टेशन फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, कैसे मैंने फिलअप किया है। ओके, अब बात करें आप सबका जो अटेस्टेशन फॉर्म प्रिंट आउट आपका कहाँ से मिलेगा, तो ये आप वी आर ओ वेबसाइट से प्राप्त कर सकते हैं, या जो आप हमारी वीडियो देखेंगे अटेस्टेशन फॉर्म फिलअप करने के लिए उसकी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप attestation form, N E F T form और एन पी एस फॉर्म का प्रिंट आउट आप सभी निकाल सकते हैं। उसके बाद आपका देन जो आपको लेकर के जाना है वो है आपका प्रूफ ऑफ रेजिडेंस, मीन्स आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट लेकर के जाना है, आपके स्टेट लेवल का होगा। यदि आप गोरखास हैं तो गोरखास का जो आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनता है उसको भी आपको लेकर के जाना होगा, ठीक है। अब दूसरा आ जाता है आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का, तो इसमें आप सबको टेंथ और आईटीआई सर्टिफिकेट आपको लेकर के जाना होगा। और इसकी आपको मीन्स जितने भी सारे मैं आपको डॉक्यूमेंट्स बताने वाला हूँ इन सभी की आपको सेवन सेवन फोटोकॉपीज़ लेके जानी होंगी। तो इसमें आपका टेंथ और आईटीआई एसेंशियल क्वालिफिकेशन में लेकर के जाना होगा ओरिजिनल और सेवन सेवन फोटोकॉपीज़। वैसे ही नेक्स्ट आपका आ जाता है, वो है आप सबका कास्ट सर्टिफिकेट का। तो ये भी आप सबका S C S T W S और ओ बी सी के लिए ये आप सबको सेंट्रल गवर्नमेंट का होना चाहिए कास्ट सर्टिफिकेट। इसको भी आप सबकी सेवन फोटोकॉपीज़ लेकर के जानी होंगी, ठीक है। दूसरा आ जाता है और एक और आपका कमेंट ये रहेगा कास्ट सर्टिफिकेट ऑनलाइन या ऑफलाइन, तो ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों चल जाता है। ये आपका ओनली सेंट्रल का होना चाहिए। अगर हम इसके बात करें कितना पुराना होना चाहिए, तो ये आपका नियर बाय वन ईयर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, बट चल जाता है। जो आपने फॉर्म अप्लाई करते हुए लगाया होगा वो भी चल जाएगा। तो वन ईयर या वन ईयर सिक्स मंथ जो भी होगा आपने फॉर्म अप्लाई करते समय लगाया है, सेंट्रल गवर्नमेंट का है तो वो चल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर स्टेट लेवल का है तो नहीं चलेगा। दूसरा आ जाता है आपका प्रूफ ऑफ मैरिज का। तो ये आप सबको अपने तहसील से या कचहरी से जहां आपका बन जाता है proof of marriage means marriage certificate, उसको आपको बनवा लेना है यदि आपकी शादी हुई है तो। दूसरा आता है claim in respect of age relaxation, ये आपका सर्विसमैन या एक सर्विसमैन के लिए है, ये और सभी कैंडिडेट के लिए नहीं है। ई एक्स सर्विसमैन के लिए ये आपका एनओसी बन जाता है आपके डिपार्टमेंट से यदि आप ई एक्स सर्विसमैन हैं। दूसरा आपका एनओसी बनता है यदि आप सर्विसमैन हैं, मीन्स आप सर्विसमैन हैं किसी भी गवर्नमेंट सर्विस में या आप इसी में हैं, लाइक आप सबका आ, क्या नाम है बी आर ओ में ही है, तो आपका एनओसी बन जाएगा आपके डिपार्टमेंट से। तो ये आप सबका ई एक्स सर्विसमैन और ये आपका सर्विसमैन के लिए है, ओके। दूसरा आ जाता है आपका फ़ोटोग्राफ्स का, तो आपका फ़ोटोग्राफ्स टेन फ़ोटोग्राफ्स लेकर के जाना है। पासपोर्ट साइज़ का जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करते समय लगाया है, यदि नहीं है तो आपको लेटेस्ट थ्री मंथ का फ़ोटोग्राफ्स लेकर के जाना है, इससे पुराना नहीं लेकर के जाना, ठीक है। अब दूसरी ये बात कर लेते हैं मेडिकल एग्जामिनेशन की। तो मेडिकल एग्जामिनेशन में आपका टोटल वन वीक का टाइम लग जाएगा। मेडिकल एग्जामिनेशन कैसे होता है वो आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर वीडियो मिल जाएगी। एक आपका लाइव मैंने बताया है। अब यहाँ पे ये होता है किसी कैंडिडेट को लेकर के लाइव वीडियो किया नहीं जा सकता, इसलिए मैंने आपके लिए एक बहुत पहले लाइक टू मंथ पहले एक वीडियो बनाई थी, उसको अपलोड किया था अपने यूट्यूब चैनल पे। और कैसे होता है वो अभी हाल ही में एक मैंने वीडियो अपलोड की है, उसको भी आप देख सकते हैं, आ, मेडिकल एग्जामिनेशन कैसे होता है, ठीक है। दूसरा आ जाता है आप सबका क्या जो आपको और डॉक्यूमेंट्स हैं उनमें आप सबका आधार कार्ड होता है, पैन कार्ड होता है और बैंक पासबुक होते हैं। दूसरा आपका आ जाएगा N E F T mandate form है और आपका चेकबुक है। तो इनमें आपका जो मैक्सिमम कमेंट रहेगा बैंक पासबुक आपका मीन्स आपका जो बैंक का होना चाहिए अकाउंट वो किस बैंक से होना चाहिए, तो इनमें आपका एसबीआई आपका प्रेफर किया जाता है। मीन्स इनमें आपका तीस तारीख को ही मीन्स महीने की आखिरी तारीख को ही आपका क्या सैलरी आपके अकाउंट में आ जाती है। बट यदि अन्य हैं तो अन्य बैंकों में आपका नेशनल बैंक होना चाहिए, मीन्स राष्ट्रीय बैंक होना चाहिए, जैसे बैंक ऑफ बड़ौदा या यूनियन बैंक या और भी जो है आपके नेशनल बैंक हैं जिनमें पीएनबी भी आता है, तो उनमें भी है आपका तो चल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, ठीक है। और ये जो बैंक पासबुक है इसकी आपको थ्री फोटो कॉपी करानी है। आधार और पैन को आपको सेवन सेवन फोटो कॉपी करानी है। ये आपको सेल्फ अटेस्ट करना होगा सेवन सेवन फोटो कॉपी को अलग अलग। अगर हम एनईएफटी फॉर्म की बात करें तो जो आपका बैंक होगा जिसमें आपका अकाउंट होगा उस आ, पहले तो आपको एक प्रिंट आउट निकालना है, उसको फिल करना है और उसके बाद आपको ब्रांच मैनेजर से इसको क्या करना होगा, अटेस्ट करवा लेना होगा। अटेस्ट करवाने के बाद इसकी आपको थ्री फोटो कॉपीज़ करवा लेनी होंगी। उसके बाद आपका एनपीएस फॉर्म का आता है तो एनपीएस फॉर्म आपको ओनली टू सीट क्या है उसका प्रिंट आउट निकलवा लेना होगा, ठीक है। दूसरा आ जाता है आपका डिले इन रिक्वायरमेंट, तो आपको डिले नहीं करना, जिस डेट को आपको बुलाया गया है उसमें ही जाना है, मीन्स बाईस फरवरी को आप रिपोर्ट कर देना है, ठीक है। दूसरा आ जाता है आपका ट्रेनिंग आफ्टर अपॉइंटमेंट, तो आपका यदि मेडिकल फिट होता है तो मैं भी एक हफ्ते या दो हफ्ते बाद आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। यदि आप सबको टेम्परेरी अनफिट किया जाता है तो आपका मीन्स वही प्रोसेस चल जाएगा, लाइक आप सबका जो टेम्परेरी अनफिट होता है तो आपको एमएस में भेजा जाता है रीमेडिकल के लिए, तो वैसा प्रोसेस उसमें चालू हो जाता है, उसमें भी आपका दो महीने तक का टाइम लग जाता है, ठीक है। दूसरा आ जाता है आपको और क्या लेकर के जाना होगा, तो इनमें आप सबको जो लेकर के जाना है मेडिकल रिपोर्ट्स कुछ लेके जानी होंगी, जिनमें आपका सीबीसी, यूरिन और ब्लड, ये आप सबको अपने नियर बाय किसी भी मान्यता प्राप्त हॉस्पिटल से या लेबोरेटरी से करवा के लेके जाना होगा। अब ये जो आप सीबीसी और यूरिन और ब्लड करवाएंगे तो इसमें आपको ये मैच करा लेना है, एक और आपका गिवन रहता है जिनमें आपका कितना आपका मीन्स ब्लड काउंट गिवन होता है कि इतना एक स्वस्थ मानव का होना चाहिए, और दूसरी तरफ आता है आपका कितना है, तो आपको ये दोनों में मैच करा लेना है, ज़्यादा का फ़र्क नहीं होना चाहिए, वन या टू पॉइंट का चल जाता है, बट ज़्यादा हो जाएगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी। तो इसको आप अपने पहले ही ध्यान में दे लेना है, उसको बता देना है जहाँ पे आप टेस्टिंग के लिए जाएंगे गवर्नमेंट हॉस्पिटल में एनए होते हैं, उनसे आप बताएंगे तो वो कर देंगे, आप अपने अकॉर्डिंग मैनेज कर लेना, ठीक है। दूसरा आ जाता है आप सबको जो और लेकर के इसमें कुछ और करना है अपने लिए, तो इनमें आपका पहला है अपने कान को साफ़ करवा लेना है अच्छे तरीके से, और दूसरा ये है आप सबका यदि आई मीन्स आप चश्मा पहनते हैं तो आप सबको एक बार उसको टेस्ट कराना है, सिक्स बाई सिक्स उस चश्मे से दिख रहा है या नहीं दोनों आंखों से, तो आपको सिक्स बाई सिक्स का चश्मा प्रिपेयर करवा के लेके जाना होगा, ठीक है। दूसरा आ जाता है आप सबका यदि आपने कोई सर्जरी करवाई है तो उसका मीन्स जो आपका मेडिकल का डॉक्यूमेंट मिलता है उसको लेकर के आना होगा, जो आपने सर्जरी इससे पहले करवाई होगी। यदि आप सिख हैं तो आप सभी क्लीन शेव नहीं करेंगे, आप उससे मीन्स बच सकते हैं। बट और कोई हैं तो आप सबको लाइक और किसी धर्म से या रिलीजन से बिलोंग करते हैं तो आप सबको अपना क्लीन शेव सब कुछ करके आना होगा। और प्राइवेट पार्ट्स मतलब सब कुछ आप सबको क्लीन शेव करके आना होगा। दूसरा आ जाता है यहाँ पे आपका और है मतलब नहा धो करके एकदम क्लीन होकर के आना है, ये आपका मेंशन है इस पॉइंट में। और जी नंबर में आपका मेंशन है you meet the minimum height, means आप सबकी जो आपके रेन वाइज हाइट है आप देख लेंगे, मेडिकल एग्जामिनेशन में आपका फिजिकल स्टैंडर्ड भी गिवन है, तो आपका मिनिमम हाइट होना चाहिए। अब दूसरा एक और ये रहता है, यदि आपका हाई स्कूल में नाम दूसरा है और आपका आधार कार्ड में दूसरा है, या आपका हाई स्कूल में नाम में स्पेस है और आधार कार्ड में स्पेस नहीं है, ऐसे और भी चीज़ें हैं तो आपको एफिडेविट बनवा लेना होगा। एफिडेविट के लिए भी मैंने आप सबके लिए एक वीडियो अपलोड की है, ये आपके लिए मैंडेट हो जाता है, आपको एफिडेविट ज़रूर बनवाना लेना होगा। ये आपका मजिस्ट्रेट लाइक आपका एसडीएम के यहाँ से बन जाता है, बहुत ही आराम से बनता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। यहाँ पे आपके जो total candidate means second waiting list जारी की गई है, आप देख सकते हैं। टोटल कैंडिडेट आपके सिक्सटी नाइन है, मीन्स उनहत्तर कैंडिडेट की सेकंड waiting list जारी की गई है। अगर हम इनमें आप सभी का बात करें तो इनमें आपका यूआर के लिए जो आपकी सेकंड waiting list में कैंडिडेट हैं इनकी संख्या है आपकी सिक्सटीन। और अगर हम बात करें एससी की तो एससी की आपकी टोटल संख्या है ये आपकी है इलेवन, ओके। और दूसरा आ जाता है आपका एसटी के लिए, तो एसटी के लिए आपके टोटल कैंडिडेट हैं ये आपके नाइन कैंडिडेट हैं एसटी के लिए। और आपका ओबीसी के लिए ट्वेंटी सेवन कैंडिडेट हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए टोटल आपके सिक्स कैंडिडेट हैं। इनमें आप अपना नाम देख सकते हैं, वीआरओ वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं टोटल सिक्सटी नाइन कैंडिडेट हैं, ओके। अब आपको करना क्या है, जो डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे बताए गए हैं उनको लेकर के जाना है और मॉर्निंग में रिपोर्ट करना है, ओके। आई होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी, तो वीडियो को लाइक कर दें। यदि कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स के जरिए कमेंट कर सकते हैं। मैंने आप सबको इससे पहले भी वीडियोस में बताया था, सबसे ज़्यादा जो कैंडिडेट अनफिट हुए हैं वो ओबीसी में हुए हैं। और यूआर में जो सिक्सटीन हो गए हैं, मैंने आपको बताया था फोर टू सिक्स कैंडिडेट है, तो इनमें ये हुआ था जो ओबीसी के कैंडिडेट थे वो यूआर में फ़ाइट किए थे, तो इसलिए यूआर के कैंडिडेट को सेकेंड मेरिट लिस्ट में क्या नाम है जगह ज़्यादा मिली है, यूआर के सिक्सटीन हो गए हैं, ओके। तो आप समझ गए होंगे कैसे आपकी सेकंड waiting list जारी की गई है। ऐसे ही आप सबकी एनए और मेसन की भी जारी की जाएगी, बट थोड़ा टाइम लगेगा, वेट करिए, जैसे अपडेट मिलेगी आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।